मैंने लास WBZE का वीडियो डाला था ना वहाँ पे आप लोग के बहुत कमेंट आ रहे हैं कि भी आपने वीडियो डाल दिया है लेकिन आप सार्म का वीडियो लेकर करने आ रहे हो तो आज के इस वीडियो में मैं आपको क्या कुछ आपके इलिजबियोटी क्राइटीरिया रहने वाली है साथ-साथ बात करेंगे क्या कुछ एप्लिकेशन फॉर्म फी लगने वाला अलग लग फिजिज में एक्जैम के लिए तो सबसे पहले बात स्टार्ट करते हैं क्या कुछ रहने वाली हैने कि इलिजबियृर्टी क्राइटीरिया क्या है क्या है वांट करें जनक्र दो क्लास्ट्रोय साइन्स से क्या होना मच्ट है तो फ्ग्जिक्स और यहात उरने के लिए इसके अलावा जो अबहे आंग लिए आप इलेजिबल है यहाँ पर आप लाइप करने के लिए बात करें यहाँ पर आप अपलाई करने के लिए आपको आपको एज रिस्रिक्षिंस का तो आपका जो एज है ना minimum 16 year 6 months तो होना ही होना चाहिए as on 31st July 2025 का तभी जाकर क्या आप eligible हो पाएंगा अगर इससे कम रह गया ना एक भी दिन तो आप eligible नहीं हो पाओगे यहाँ पर apply करने के लिए अब बात करते हैं कि यहाँ पर fee क्या कुछ लगता है application form fee की मैं बात करूं तो बात करें general category में या OVC category में या EWS category में तो mail में आपको 1200 रुपे का payment लगने वाला है और female category में भी 1200 रुपे का ही payment करना पड़ेगा वहीं पर SCST और PWD category की बात करूं तो यहाँ पर भी आपको 1200 रुपे का payment जो है करना पड़ेगा वहाँ पर 3rd gender की बात करो तो ऐसा specified नहीं करा गया कि इस category में कितना comfy लगने वाला तो जूम करके चले कि 1200 रुपे का ही लगने वाला है इसको आप सिर्फ और सिर्फ online mode में पे कर सकते हैं इसके लिए आप credit card का इस्तेमाल कर सकते हैं या तो आप जो UPI का इस्तेमाल करते का कौन-कौन से important dates रहने वाले हैं तो online application form release के अब बात को तो second week of November 2024 से आ जाएगा और इसका जो last date रहने वाला ना वो second week of April 2025 रहने वाला phase 1 के लिए जो रहने वाला यह second week of June 2025 से आ जाएगा अब बात करें इसका admit card का रिलीज हो रहा है slot booking कब से start हो रहा है तो April 2025 में इसका slot booking जो है phase 1 के लिए start हो जाएगा date of examination की बात करूँ तो fourth week of April 2025 में जो है इसका phase 1 का exam होगा और fourth week of June में जो है इसका phase 2 का exam होगा उसके बाद ही phase 3-4 के लिए जो date announce करे जाते है अगर मैं result की बात को तो second week of May 2025 में इसका result आ जाएगा और इसका counseling की बात करूँ तो fourth week of May 2025 में SRM University का counseling start हो जाता है बड़ आपको एक बात धारखना है कि यह जितने भी dates वाने आपको बताने सब के सब सब्सक्राइब करके बला आकन पर क्लिक कर लेना है ताकि जैसे मैं वीडियो डालू आप तक पहुंच जाए अगर आपको यह PDF चाहिए तो आप में टेलीग्राम चैनल को जोइन कर लो वहां पीडियव में PDF अब्लोड करता हूँ तो वहां से आप डाउनलोड कर पाऊँग सब्सक्राइब कर रेना है तो छmost्राइब करें हाँ तो शालू जाए ख्राइब कर पाऊँग।